नमस्कार साथियों। साथियों, इस टॉपिक में आप जानेंगे कि अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति यानी कि SC ST से ज़मीन खरीदने पर वर्तमान में नियम क्या हैं और क्या आप SC ST से प्लॉट, आवासीय प्लॉट खरीद सकते हैं कि नहीं, ज़मीन खरीद सकते हैं कि नहीं, परमिशन लेनी पड़ेगी, अगर नहीं लिया तो क्या होगा। तो सबसे पहले हम तीन पॉइंटों पर बात करेंगे साथियों। पहला वो आदेश जो ये कहता है कि आप फुटकर दुकान मकान भी जो है वो अनुसूचित जात से नहीं खरीद सकते विदाउट परमिशन, ठीक है, पहला, ठीक है, अगर खरीदा तो राज्य सरकार में नहीं, तो पहला ये। दूसरा वो जो वर्तमान में नियम है उनके बारे में सेक्शन 98। तीसरा ये कि सेक्शन 98 का उल्लंघन करने पर आपकी ज़मीन का क्या होगा, 105, ठीक है, तीनों। और तीनों ही चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि पा, मेरे पास जो है कई ऐसे मैटर्स आए कि सर मैंने ज़मीन खरीदी थी 10 साल पहले, 5 साल पहले, और अब उस ज़मीन को जो है मैंने देखा, लेखपाल ने आख्या लगा दी और वो सर ज़मीन जो है वो राज्य सरकार में नहीं तो हो गई, यानी कि राज्य सरकार में नहीं तो उन्होंने कहा केस चल रहा। जब मैंने देखा तब हमें पता चला कि वो ज़मीन तो है राज्य सरकार में निहित हो चुकी है। चलिए मैं आपको एंड में ये आदेश भी दिखा दूंगा जो राज्य सरकार में निहित हुई ज़मीन उसका। तो तीन पॉइंट आपके क्लियर करके दूंगा। सबसे पहले तो कोर्ट का आदेश देख लीजिए जिस पर लोग काफ़ी विश्वास करते हैं। एक चीज़ मैं आपसे और कहूँगा कि यदि आप कोई भी लीगल एडवाइस, कोई भी कानूनी सलाह, बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहते हैं, या आप अपनी ज़मीन के डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाहते हैं, या मान लीजिए आप ज़मीन खरीदना चाहते हैं उसके डॉक्यूमेंट चेक करवाना है कि इस पर कोई कमी तो नहीं है, कोई केस तो नहीं चल रहा, सरकारी ज़मीन तो नहीं, डबल रजिस्ट्री तो नहीं, तो ये चीज़ें चेक करवा सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा साथियों, ठीक है। तो सबसे पहले SC ST के एक व्यक्ति ने जो दुकान खरीदी थी उस पर आदेश क्या हुआ वो जान लीजिए। फुटकर दुकान का दिया जाना, अनुसूचित जाति जनजाति द्वारा भूमिधर का भूमि का अंतरण, अंतरण यानी कि ट्रांसफर, ट्रांसफर यानी कि जो कि बेनामा या मान लीजिए दान द्वारा किया जाता है, यानी कि जैसे मान लीजिए मैं अपनी संपत्ति आपको दे रहा हूं बेनामा के थ्रू, तो वो भी ट्रांसफर, या मान लीजिए, या मान लीजिए पावर ऑफ अटॉर्नी, या मान लीजिए वहाँ पे गिफ्ट डीड, तो वो सब चीज़ ट्रांसफ़र, क्योंकि मैं ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो पहला तो ये है कि अनुसूचित जाति के सदस्यों द्वारा भूमि का अंतरण, देखिए आप क्या लिखा है, फुटकर दुकान दिए जाने के लिए प्रार्थना पत्र प्रेषित किया गया, ठीक है। अनुसूचित जाति के सदस्यों द्वारा निष्पादित पट्टा विलेख उसके समर्थन में प्रेषित किया गया। सक्षम अधिकारी द्वारा अनुज्ञा नहीं दी गई, यानी कि वहाँ जो है कलेक्टर ने, यानी कि जो भी सक्षम अधिकारी, कई बार एडीएम को पावर डेलीकेटेड हो जाती है, वैसे ये पावर डीएम को होती है, तो वहाँ पर अनुज्ञा नहीं दी गई, यानी कि परमिशन नहीं दी गई थी। फुटकर दुकान दिए जाने के लिए अंक देने के लिए पट्टे पर विचार नहीं किया गया। प्रश्न ये है, क्या उत्तर प्रदेश जमींदारी विनाश भूमि व्यवस्था अधिनियम की धारा एक का के प्रावधान केवल कृषि भूमि पर लागू होंगे। यह है धारित किया गया कि धारा एक सौ सत्तानवे का में यह प्रावधान नहीं किया गया है कि केवल कृषि भूमि पर ही लागू होंगे। यह धारित किया गया कि कलेक्टर के अनुज्ञा यानी कि परमिशन के बिना पट्टा अभिलेख निष्पादित किया गया था, उसे ठीक ही उपेक्षित कर दिया गया है। अब देखिए थोड़ा सा बने रहें। यदि सक्षम अधिकारी की इजाज़त बिना सहमति अनुसूचित जाति के सदस्य द्वारा पट्टा अभिलेख निष्पादित किया जाता है तो उसे उपेक्षित किया जा सकता है। उपेक्षित यानी कि अनदेखा, यानी कि शून्य, या जिसका कोई भी मतलब नहीं किया जा सकता है। ठीक है, स्पष्ट आदेश है। ठीक है, तो इस हिसाब से आप किसी SC ST वर्ग की जमीन का प्लॉट भी नहीं खरीद सकते। साथियों, कई लोग कहते हैं कि हमारा प्लॉट तो आवासीय है, हमारा प्लॉट तो आवासीय है, हमने तो वहाँ पे आवासीय का स्टाम्प पे कर दिया है, एडवोकेट ने मुझसे कह दिया है कि कोई दिक्कत नहीं, प्रॉपर्टी डीलर ने कह दिया है कोई दिक्कत नहीं। बस इसलिए आपसे कह दिया गया है क्योंकि प्रॉपर्टी डीलर जो है उन्हें अपनी प्रॉपर्टी बेचने और जो एडवोकेट आपसे कह रहे हैं उन्हें आपकी रजिस्ट्री करनी है, थोड़ी बहुत अर्निंग होगी, तो इसलिए ये सब जो है आपकी आंखों में धूल झोंक रहे। अब नहीं यकीन तो ये आदेश मैंने आपको दिखा दिया, अभी ये आदेश और दिखा देता हूँ, क्योंकि आपको ये ज़मीन है, ठीक है ना, आप जब तक इसे इसका डाइवर्जन नहीं कराएंगे तब तक ये ज़मीन जो है कृषि से अकृषि नहीं होगी, और बिना डाइवर्जन के आपने खरीद लिया तो ये ज़मीन जो है इसी अनुसार आपकी निरस्त होगी और राज्य सरकार में निरस्त हो जाएगी, चाहे फिर उसे 10 साल हो जाए, 5 साल हो जाए, 2 साल हो जाए, 1 साल, कभी ना कभी तो आपकी हो सकती है। ठीक है, अब वो चीज़ अलग है जहाँ पे सेक्शन 80 का आदेश कर दिया जाता है। ठीक है, अब साथियों एक चीज़ मैं आपको और बताऊंगा कि एक्चुअली वर्तमान में SC ST से ज़मीन खरीदने पर नियम क्या हैं। देखिए नियम जो है वो सेक्शन 98 यूपीआरसी में प्रोविज़न किया गया है कि अनुसूचित जाति के भूमिधर द्वारा अंतरण पर प्रतिबंध, यानी कि ट्रांसफर पर रिस्ट्रिक्शन, यानी कि रोक लगाई है, प्रतिबंध। ठीक है, अभी भी सेक्शन ये बरकरार है, आप ये मत समझे कि हट गया है, बिना सेक्शन 80 वाले प्लॉट खरीद रहे हैं, धड़ल्ले से खरीद रहे हैं, सेक्शन 80 का आदेश हुआ नहीं, आप खरीद रहे हैं, ठीक है ना, तो वहाँ पे आपका 99% वहाँ पे मान लीजिए वो आपका हो सकता है, राज्य सरकार में ज़मीन जा सकती है। इसलिए एडवोकेट जो आपके हैं अगर सही हैं तो बात अलग है, आपको ज़्यादा विश्वास तो अलग, सही एडवोकेट से राय लीजिए, ठीक है। और प्रॉपर्टी डीलर तो वो चाहते हैं कि हमारी कैसे भी प्रॉपर्टी हो जाए। अब सीधी बात कि ज़मीन जो है खरीद कैसे सकते हैं, तो देखिए इस अध्याय के उपबंधों पर प्रतिकूल प्रभाव डाले बिना अनुसूचित जाति के किसी भूमिधर को कलेक्टर की लिखित, अब देखिए यहाँ पे लिखा लिखित पूर्व अनुज्ञा यानी कि परमिशन के बिना कोई भी, कोई भूमि, अब देखिए साथियों यहाँ पे क्या लिखा है, कोई भी कृषि भूमि लिखा है क्या यहाँ पे, ठीक है, कोई भूमि किसी अनुसूचित जाति के भिन्न व्यक्ति, किसी व्यक्ति को विक्रय यानी कि मान लीजिए वो सेल डीड, ठीक है, दान गिफ्ट डीड भी नहीं कर सकते, बंधक यानी कि बंधक भी नहीं बना सकते, पट्टा यानी कि पट्टे पर भी नहीं दे सकते, या अंतरित किसी अन्य तरीके से मान लीजिए ट्रांसफर करने का अधिकार नहीं होगा। स्पष्ट यहाँ पे लिखा है, ठीक है। और मैं एक चीज़ फिर आपको क्लियर कर दूं, यदि आप कोई लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यदि आप कोई भी डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाह रहे हैं, या मान लीजिए उत्तर प्रदेश में ज़मीन खरीद रहे हैं, कई लोग कई लोग फर्जी ज़मीन खरीद लेते हैं, कहीं सरकारी, कहीं उस पर केस चल रहा होता है, कहीं डबल रजिस्ट्री, अंश से अधिक विक्रय, तो ये सारी चीज़ें आप मेरे द्वारा भी चेक करवा सकते हैं। बेहतर से बेहतर कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, व्हाट्सएप मैसेज करें, कॉल बुक करा के बात कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आऊँगा, परंतु देखिए, किंतु परंतु यानी कि यहाँ पे सब पूरी भाषा ही चेंज हो रही है यहाँ पे। यह है कि कलेक्टर द्वारा ऐसी अनुज्ञा यानी कि परमिशन तभी दी जा सकती है, परमिशन दी जा सकती है, आप परमिशन ले सकते हो, ठीक है। कब ले सकते हो? अनुसूचित जाति जनजाति के पास धारा 108 की उपधारा 2 के व 110 खंड का जैसी भी हो विनिर्दिष्ट कोई जीवित उत्तराधिकारी ना हो, यानी कि इन सेक्शंस के अनुसार कोई भी उसका उत्तराधिकारी जीवित नहीं है। भाई जब किसी का कोई उत्तराधिकारी नहीं तो वो तो चाहेगा भाई मैं बेच दूं, किसी को दे दूं, ऐस करूं, मौज करूं, जब कोई उत्तराधिकारी नहीं है, ठीक है। तो पहली कंडीशन क्या है साथियों कि उत्तराधिकारी का ना होना, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई SC ST का वर्ग का व्यक्ति है, उसका कोई उत्तराधिकारी नहीं, तो ऐसी ऐसी उसमें कंडीशन में परमिशन दी जा सकती है, यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। दूसरा, अनुसूचित जाति का भूमिधर जिस जिले में अंतरण के लिए प्रस्तावित भूमि स्थित है उससे भिन्न किसी जिले या राज्य में नौकरी अथवा किसी व्यापार के लिए नियमित बस गया है या सामान्य तौर पर रह रहा है, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में भी जमीन बेची जा सकती है। मैं जैसे मान लीजिए कोई एक्स एक्स व्यक्ति था, यहाँ पर रहता था पहले, ठीक है, मान लीजिए जिला जो है इटावा है ये, ठीक है, रहता था। अब उसने क्या किया, अब वो नौकरी करने के लिए पहुँच गया भाई मान लीजिए फिरोजाबाद, ठीक है, या मान लीजिए अन्य किसी, मान लीजिए यहाँ से जो है वो फिरोजाबाद पहुँच गया, ठीक है ना। तो साथियों वो तो ये कहेगा कि भाई मेरी संपत्ति बेच दूँ, मैं नहीं कर पाऊंगा, तो इस आधार पे परमिशन मिल जाएगी। परमिशन मिलते आराम से ज़मीन खरीदिए। थर्ड जो है, थर्ड जो साथियों है वो ये है कि कलेक्टर को यह समाधान हो जाता है कि वेद कारणों से भूमि का अंतरण अनुज्ञा देना आवश्यक है, तो वह अनुज्ञा यानी कि परमिशन दे सकते हैं और कलेक्टर ऐसी उसकी जांच भी कर सकते हैं, ठीक है। ये तो हो गए भाई कुछ कंडीशंस, ठीक है। और भी कुछ कंडीशन है, मान लीजिए उसके लगभग साढ़े तीन एकड़ की जमीन होनी चाहिए उसके पास, ऐसी भी कंडीशन है कुछ, ठीक है। अब मान लीजिए आपने उल्लंघन कर दिया, मान लीजिए आपने कोई आवासीय प्लॉट खरीद लिया बिना परमिशन के, बिना मतलब कन्वर्टेड कराए, ठीक है, या आपने कृषि की ज़मीन खरीद ली धोखाधड़ी से, तो फिर क्या होगा? देखिए साथियों, फिर होगा ये 105 सहायता के उल्लंघन में भूमि द्वारा अंतरण के परिणाम, यानी कि आपने सहायता का उल्लंघन किया और इसके परिणाम क्या निकलेंगे, यहाँ पर शून्य हो जाएगी। देखिए विवेक भाग के हित का अंतरण 104 के अधीन शून्य, यानी कि जो रजिस्ट्री आपकी होगी वो बिल्कुल जीरो रहेगी, ना उसकी ना आपकी। और ऐसे अंतरण की विषय बस सभी भारों से मुक्त होकर राज्य सरकारों में निहित हो जाएगी। किसी बैंक वगैरह ने लोन दे दिया है तो वो भी राज्य सरकार में निहित हो जाएगी, लोन वगैरह आपका गया, ठीक है। उस जोत में भूभाग में वृक्ष, फसल, कुएं, सुधार सभी जो है मुक्त होकर राज्य सरकार में निहित हो जाएंगे। यानी कि सीधी बात साथियों ये है, आपने ज़मीन खरीद के इसमें पेड़ लगा लिए, फसल लगा ली, कुएं लगा ले, तो वो भी राज्य सरकार में निहित माने जाएंगे, ठीक है। खंड का और खा वर्णित संपत्तियों में अंतरत अंतरितों का समाप्त हो जाएगा, यानी कि जिसने बेची है उसका भी हित समाप्त, जिसने खरीदी है उसका भी हित समाप्त हो जाएगा। फिर मैं एक एक बार आपसे कहूँगा कि बेहतर लीगल कानूनी सलाह लेने के लिए हमारा कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कई लोग परेशान होते हैं, सर आपका कॉन्टैक्ट नंबर क्या है, और कई लोगों को अच्छी सलाह नहीं मिल पा रही है, इसलिए ये सुविधा अवेलेबल है। दूसरा साथियों यहाँ पे पॉइंट देख सकते हैं कि अधीन अंतरक के हित की संपत्ति से किसी आसामी या उसके अधीन धारण करने वाला का भी हित समाप्त हो जाएगा, यानी कि ये ज़मीन आपने किसी बटाईदार आसामी को दे दी है तो उसका भी सब कुछ समाप्त हो जाएगा, भाई वो चल फिर के देखे आगे, ठीक है। इस धारा के उपबंध में सेक्शन 94 के अधीन किसी भी पट्टे पर लागू नहीं होंगे। दूसरा यह है कि कोई भी अन्य संपत्ति धारा एक के अधीन राज्य सरकार में निहित हो गई है तो कलेक्टर ऐसी भूमि संपत्ति कब्जा लेने के लिए ऐसी भूमि संपत्ति अध्यादेश हो उसे बेदखल करने का ऑर्डर जारी कर सकता है और इस प्रयोजन के लिए कलेक्टर ऐसे बल प्रयोग कर सकता है। यानी कि आप मान लीजिए आपने दबंगई दिखाई तो कलेक्टर जो है पूरा एसपी को ऑर्डर देगा और पूरा पुलिस फोर्स, पूरा पीएससी, जेसीबी, बुलडोजर आएगा और आपको वहाँ से खदेड़ कर बहुत दूर ले जाएगा साथियों, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और सुनिए टेलीग्राम चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। बहुत अच्छे आपको वहाँ पे कानून मिलते रहेंगे और कोई भी लीगल एडवाइस है तो कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, व्हाट्सएप पे मैसेज करें और कॉल बुक करवाएं।